प्रधानमंत्री ने जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई में लोगों की भागीदारी के साथ साथ सामूहिक प्रयासों का किया आह्वान। देश में पिछले 24 घंटे में दस हज़ार सात सौ तिरपन लोगों में कोविड संक्रमण की पुष्टि हुई है। प्रदेश में 209 नए मरीज। बीरनपुर घटना की जांच में पुलिस प्रशासन को मिली सफलता, पांच आरोपियों को किया गया गिरफ्तार। और आर्थिक समृद्धि की ओर बढ़ रही है वैष्णवी स्व सहायता समूह की महिलाएं, आजीविका मिशन के यो के तहत बढ़ने लगा है व्यापार। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं थानेंद्र साहू। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई में लोगों की भागीदारी के साथ साथ सामूहिक प्रयासों का आह्वान किया है। विश्व बैंक की ओर से आयोजित make it personal how behavioural change can tackle climate change विषय पर आयोजित सम्मेलन में कहा कि दुनिया भर के लोग जलवायु परिवर्तन के बारे में बहुत कुछ सुनते हैं। उनमें से कई लोग बहुत बेचैनी महसूस करते हैं क्योंकि वे नहीं जानते कि वे इसका प्रभाव कम करने के लिए क्या कर सकते हैं।
I am delighted that the World Bank is organizing this event on impact of behavioral change on climate change. This is an issue close to my heart and it is great to see it becoming a global movement. Friends, Chanakya, a great Indian philosopher, wrote this over 2000 years ago. जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः सहेतु सर्व विद्यानां धर्मस्य च धनस्य च। Small drops of water, when they come together, fill up a pot. Similarly, knowledge, good deeds or wealth add up gradually. This has a message for us.
By itself, each drop of water may not seem much, but when it comes together with many other such drops, it makes an impact. By itself, each good deed for the planet may seem insignificant. But when billions across the world do it together, the impact is huge. We believe that individuals making the right decisions for our planet are key in the battle for our planet.
जलवायु परिवर्तन की समस्या का समाधान केवल चर्चाओं से नहीं होगा, बल्कि इसके लिए घर घर में व्यवहार परिवर्तन की आवश्यकता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि जन आंदोलन और व्यवहार परिवर्तन के मामले में देशवासियों ने पिछले कुछ वर्षों में काफी कुछ किया है। उन्होंने वैश्विक संस्थानों से अपील करते हुए कहा कि वे मिशन लाइफ जैसी व्यवहार जनित पहलुओं को अपनाने के लिए देश को प्रोत्साहित करें। भारत की पहली महिला लोको पायलट सुरेखा यादव ने वंदे भारत एक्सप्रेस चलाकर एक नया इतिहास रच दिया है। भारत की ही नहीं बल्कि एशिया की भी पहली महिला लोको पायलट सुरेखा ने सोलापुर सीएसएमटी तक वंदे भारत एक्सप्रेस को चलाया है। सुरेखा यादव को उनकी उपलब्धियों के लिए उन्हें राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर कई पुरस्कारों से भी नवाजा जा चुका है। 13 मार्च 2023 को वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने के लिए उन्हें सम्मानित भी किया गया था। जिस वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को सुरेखा यादव चला रही थी, वह सही समय पर सोलापुर से चली और पाँच मिनट पहले ही सीएसएमटी पहुंच गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में इसका जिक्र भी किया था, जिससे सुरेखा काफी अभिभूत हैं।
रेल और रेल मंत्री जी ने मुझे ये मौका दिया ये ट्रेन एटीन वंदे भारत चलाने का और धन्यवाद देती हूँ हमारे माननीय पंतप्रधान जी का कि उन्होंने ये वंदे भारत ट्रेन मुंबई में चलाई और वो सुनहरा मौका मुझे मिला ये ट्रेन चलाने का। मन की बात में जब उन्होंने सराहना की मेरी तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा कि ये जो मैंने चौंतीस साल ये रेलवे में जो एक लोको पायलट का काम किया, फिर मोटरमैन का किया, फिर लोको पायलट मेल का काम किया, तो ये उपलब्धि जो प्राप्त हुई मुझे, जब उन्होंने बोला तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं अपने शब्दों में बयां नहीं कर सकती कि मुझे कितनी खुशी हुई है। अपने माननीय पंतप्रधान जी ने सभी बेटियों के बारे में बहुत कुछ बोला, बेटियों को आगे बढ़ना है और बहुत से उदाहरण बताए, बीआरसी में जो मैडम ने किया वो भी बताया। तो ऐसे लोगों को प्रेरणा मिलती है और आगे चल के हम भी कुछ करना है, हमें भी इसमें थोड़ा सा योगदान देना है, ये कहीं ना कहीं लड़कियों के मन में आता है, सभी के मन में आता है।
देश में पिछले 24 घंटों में दस हज़ार सात सौ तिरपन लोगों में कोविड संक्रमण की पुष्टि हुई है। इस दौरान लगभग 6,628 मरीज कोविड संक्रमण से मुक्त भी हुए हैं। देश में इस समय तिरपन हजार सात सौ बीस मरीजों का कोविड उपचार चल रहा है और कोविड से स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव छह नौ प्रतिशत है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे में तीन सौ संतानवे लोगों को कोविड रोधी डोज दी गई है। इधर छत्तीसगढ़ में कोविड संक्रमित मरीजों की संख्या एक हजार तीन सौ पंचानवे तक पहुंच गई है। पिछले 24 घंटों में 1517 सैंपलों की जांच में 209 मरीज संक्रमित पाए गए, जिनमें सबसे ज्यादा मरीज दुर्ग जिले में 38, गरियाबंद में 29, बिलासपुर में 19 और रायपुर में 11 मरीज शामिल हैं। प्रदेश की औसत पॉजिटिविटी दर तेरह दशमलव सात आठ प्रतिशत पहुंच गई है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और सभी जिला अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। इसी कड़ी में कांकेर जिला प्रशासन भी सतर्क हो गया है। कलेक्टर डॉक्टर प्रियंका शुक्ला ने बताया कि जिले में बढ़ते कोरोना आंकड़े को लेकर प्रशासन ने अपनी तैयारियां कर ली हैं। सामान्य सर्दी खांसी पर भी कोविड टेस्ट किया जा रहा है। आने वाले समय में आश्रमों में बच्चों का कोविड टेस्ट किया जाएगा। कलेक्टर ने लोगों से अपील की है कि सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें।
अस्पताल में आ रहे हैं उन सबकी कोविड जांच जरूर की जाए, पहली बात ये। दूसरी बात ये कि कोशिश की जाए कि आरटीपीसीआर जांच उनकी हो। और तीसरी बात, जो लोग भी पॉजिटिव आ रहे हैं उनका जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए सैंपल ज़रूर भेजा जाए, जिससे पता चल सके कि किस वायरस की वजह से इन्फेक्शन हो रहा है। साथ ही जो लोग पॉजिटिव आ रहे हैं उनको बाकायदा आइसोलेशन करने के लिए, उनके घर में अगर किसी को सिम्टम हो तो तुरंत जाँच कराने के लिए ऐसे भी निर्देश दिए जा रहे हैं। साथ ही हम लोगों ने स्कूल में शिक्षा अधिकारी को भी निर्देश दिए कि स्कूल में विशेष जो है प्रिकॉशन रखी जाए, क्योंकि ऐसा देखने में आया है कि जो नया स्ट्रेन है वो पीडियाट्रिक पॉपुलेशन को ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है, तो वहाँ पे भी हमने देखने को कहा है। आश्रम हॉस्टल्स में भी हम लोगों ने कहा है कि बिल्कुल निगरानी बरती जाए।
वहीं कोरिया जिले में भी कोरोना ने एक बार फिर दस्तक देना शुरू कर दिया है। पॉजिटिव रिपोर्ट आने लगे हैं। कलेक्टर विनय कुमार लंगेह ने स्वास्थ्य विभाग को आवश्यक तैयारियों के साथ अलर्ट रहने कहा है। बैकुंठपुर स्थित 100 बिस्तर कंचनपुर कोविड अस्पताल का कलेक्टर विनय कुमार लंगेह और मुख्य चिकित्सा अधिकारी सहित अधिकारियों की टीम बनाकर मेडिकल उपकरण का निरीक्षण भी कर चुके हैं। सभी आवश्यक मेडिकल उपकरण को चालू हालत रखने, bed, medical, oxygen cylinder, virology lab, स्वास्थ्य कर्मियों को तैयार रखने कहा है।
तीन एक्टिव जो कोविड के केसेस हैं तैयारी की अगर मैं बात करूँ तो हमने जनवरी में भी इसका मॉक ड्रिल किया था। वो रिसेंटली दो दिन पहले भी हमने जो कोविड के संबंध में पूरा अपना जो भी हमारा स्वास्थ्य का अमला है, इसके साथ हमने मॉक ड्रिल किया था। तो अपने साथ ऐसे कोई इशू नहीं है, सारी तैयारी पूरी है। हमारे पास जो भी आवश्यक सामग्री चाहिए होती है कोविड के रोकथाम के लिए और प्लस हमारे मेडिसिन सब हमारे पास है, हमारे पास लैब भी एक्टिव है, तो ऐसा कोई इशू नहीं है और इसको नियंत्रण करने की पूरी स्थिति में हम हैं।
जिले में जिला प्रशासन सहित स्वास्थ्य विभाग को अलर्ट रहने के निर्देश भी दिए हैं। बेमेतरा के बीरनपुर गांव में दो समुदायों के बीच हुई झड़प बढ़ता गया और इस बीच 10 अप्रैल को गांव के एक मकान में आगजनी की घटना हुई थी। घटना की जांच करते हुए पुलिस प्रशासन ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस प्रशासन ने क्षेत्र में शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए लगातार सक्रिय भूमिका नजर आ रही है। अभी भी पुलिस बल तैनात किए गए हैं और अफवाह फैलाने वाले सांप्रदायिकता को बढ़ाने वालों पर निगरानी रखी जा रही है।
में जो आगजनी का घटना हुआ, इसमें पांच आरोपी को गिरफ्तार किया गया है और इनको 436 आईपीसी में गिरफ्तार किया गया।
जगह-जगह बैरिकेड लगाकर और अनजान चेहरों से पूछताछ कर शांति स्थापित करने के लिए पुलिस प्रशासन लगातार सक्रिय है। जांजगीर चांपा के ब्लॉक मुख्यालय बमनीडीह में आजीविका मिशन के तहत महिलाएं आर्थिक रूप से समृद्ध हो रही हैं। 2014 में वैष्णवी स्व सहायता समूह की महिलाओं ने आंगनबाड़ी से काम शुरू किया। इसके बाद महिलाओं ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। आज समूह की महिलाओं के द्वारा हल्दी, मिर्च, धनिया और मसालों का बड़े स्तर पर बिक्री की जा रही है, जिससे महिलाएं आर्थिक रूप से मजबूत हो रही हैं। महिला समूह ने बैंक से दो बार लोन लिया है, जिससे पांच मशीन खरीदी गई है। इन मशीनों से हल्दी, मिर्च, धनिया, मसाला पिसाई का कार्य किया जाता है। मशीनों का संचालन समूह की महिलाएं करती हैं, जिससे वे हर तरह से आत्मनिर्भर बनी हुई हैं। महिलाओं के द्वारा हल्दी, मिर्च, धनिया, मसाला की पिसाई के बाद उसे पैकिंग की जाती है और घर से ही विभागों के द्वारा खरीदी कर ली जाती है। खासकर छात्रावासों में अधिकतर सप्लाई होती है। साथ ही स्थानीय स्तर पर भी लोगों के द्वारा महिलाओं से हल्दी, मिर्च, धनिया और मसाला की खरीदी की जाती है। इससे महिलाओं को बेहतर आमदनी हो रही है।
मिले हे ओमा पीसथन, पैकिंग करथन, सप्लाई करथन और जो बजट मिलथे ओला अच्छा से करथन।
अच्छा आमदनी भी मिलथे। सरकार योजना बनाए होखर सभी महिला मन ला एखर लाभ उठाना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। सरकार एखर लिए योजना निकाले हे। सब महिला मन ला मिलकर काम करना चाहिए। हमन दस सदस्य हन, ओमन सब झन अच्छा से मिलकर काम करथन।
तो सबसे पहले मैं शुरुआत करे रहे 2014 में, तो वहाँ से सब महिला मन ला जोड़े, जोड़े के बाद में छोटे से मोला काम मिलिस आंगनबाड़ी के। जब आंगनबाड़ी के काम मिलिस हे तो ओला मैं करे लगे। एकर बाद बैंक हमन ला एती मतलब एकर से सहयोग मिलिस, लेकिन थोड़ा लेट से मिले रहिस हे। तो बैंक से पहली लोन मिलिस, बैंक से लोन मिलिस तो एक लाख के मिले रहिस हे। एकर बाद मैं दो मशीन लाए रहे, जेमा कि आटा चक्की चलथे और दाल पिसाई वाला। एकर बाद फिर से हमन के काम अच्छा चलत रहिस हे, फिर बहुत प्रयास करें, प्रयास करे के बाद में फिर से लोन मिलिस मोला तीन लाख के ग्रामीण बैंक से। वहाँ से आज मैं पाँच ठो मशीन है मोर पास।
तो हमन हल्दी मिर्चा के काम करत हन और बढ़िया फायदा होथे, कमाई होथे। सरकार हमन ला दे हे अच्छा से हमन ला फायदा मिलत हे।
कैसे कैसे काम करथा आप मन?
का हल्दी पैकिंग करथन, पीसथन, हम धनिया है, मसाला है, मिर्चा हल्दी ये सब है, वही मतलब सब ला पीस के पैकिंग करथन और सप्लाई करथन, बेचथन, हमन ला फायदा मिलत है।
आजीविका मिशन के तहत महिलाओं को आजीविका का बेहतर माध्यम मिल गया है। समूह की 10 महिलाएं अपने स्किल्स का बेहतर उपयोग करके लगातार इस तरह का काम कर रही हैं, जिससे ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं की आमदनी बढ़ने से अन्य महिलाओं का उत्साह भी बढ़ा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर महीने के आखिरी रविवार को मन की बात कार्यक्रम के जरिए लोगों से जुड़ते हैं। अप्रैल के आखिरी रविवार को मन की बात कार्यक्रम की सौवीं कड़ी प्रसारित होगी। इससे पहले 29 मार्च 2020 को प्रसारित मन की बात कार्यक्रम में पीएम मोदी ने सोशल डिस्टेंसिंग किया था जिक्र। आइए देखते हैं इस कार्यक्रम की कुछ झलकियां।
कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगर तरीका सोशल डिस्टेंसिंग है, लेकिन हमें ये समझना होगा कि सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब सोशल इंटरेक्शन को खत्म करना नहीं है। वास्तव में ये समय अपने सभी पुराने सामाजिक रिश्तों में नई जान फूंकने का है, उन रिश्तों को तरोताजा करने का है। एक प्रकार से ये समय हमें यह भी बताता है कि सोशल डिस्टेंसिंग बढ़ाओ और इमोशनल डिस्टेंस घटाओ।
इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।